Hello everyone, so hi, this is Sourabh Raina. तो आज हम बात करेंगे ऑर्गेनिक Chemistry का एक और नया Chapter के बारे में, Amines की। इसकी मैं रिवीजन कराऊंगा, इसके सारे Topic मैं कवर करूंगा। और सबसे पहले अगर हम बात करें Amines की, जो Amines हैं they are derived by replacing one or more hydrogen atom of ammonia molecule by alkyl और अराइल ग्रुप। अगर अमोनिया में से आपने हाइड्रोजन को अल्काइल ग्रुप के साथ और अराइल ग्रुप के साथ रिप्लेस कर दिया है तो हमारे बन जाते हैं Amines. सो इसी के बेसिस पे सबसे पहले हम इसकी क्लासिफिकेशन करेंगे। अगर अमोनिया में आपने एक हाइड्रोजन को एक आर ग्रुप के साथ रिप्लेस कर दिया है तो बन जाता है हमारा प्राइमरी अमाइन। अगर आपने दो हाइड्रोजन को दो आर ग्रुप के साथ रिप्लेस कर लिया तो बन जाता है सेकेंडरी अमाइन। और अगर आपने तीनों हाइड्रोजन को तीन आर ग्रुप के साथ रिप्लेस कर दिया तो आपका बन जाता है टर्शरी अमाइन। और साथ में याद रखना, अगर हम इसकी बात करें स्ट्रक्चर की, हमने ये लिया है ट्राई मिथाइल अमाइन जो है हमारे पास टर्शरी अमाइन, टर्शरी अमाइन है ये। अगर हम बात करें सबसे पहले इसकी हाइब्रिडाइजेशन, इसमें नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स कितने हैं, one two three, three sigma bonds है और एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। तीन सिग्मा बॉन्ड एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाता है फोर, और ये जो फोर होता है इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम sp3 hybridization से, ठीक है। ये जो फोर नंबर है इसे sp3 hybridization से रिप्रेजेंट करेंगे। और याद रखना sp3 hybridization में अगर एक lone pair of electron present है तो इसे बोलते हैं पैरामिडल स्ट्रक्चर, ठीक है। सो एज ए रिजल्ट जो भी अमाइन होगा इसके जो स्ट्रक्चर्स होंगे प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी, इनका पैरामिडल स्ट्रक्चर होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे Nomenclature की। Nomenclature में हम कॉमन नेम और आईयूपैक नेम की बात करेंगे। दोनों में जो सफिक्स है वो अमाइन लगेगा, ठीक है। सबसे पहले अगर हमारे पास है प्राइमरी अमाइन, ये है हमारे पास C H three, C H two, N H two, इसमें क्या हमारे पास इथाइल ग्रुप अटैच है, इसे बोलेंगे इथाइल अमाइन, जो है हमारा कॉमन नेम, ठीक है। और अगर इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, दो नंबर, दो कार्बन है, सिंगल बॉन्ड है दोनों के बीच में, इसे भी लिखते हैं हम इथेन अमाइन। इस, इसकी हम बात करें, ये भी हमारा क्या है, प्राइमरी अमाइन है, NH2 के साथ सिर्फ एक ही ग्रुप प्रेजेंट है, आर ग्रुप। तो याद रखना अगर तीन कार्बन है और बीच वाले कार्बन पर अगर कुछ चीज जुड़ी होती है तो उसे बोलते हैं आइसोप्रोपाइल अमाइन। तो ये हो जाएगा हमारा आइसोप्रोपाइल अमाइन। और अगर हम इसकी नंबरिंग दें वन टू थ्री तो हो जाएगा प्रोपेन टू अमाइन, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेकेंडरी अमाइन की। सेकेंडरी अमाइन में क्या दिया हमें, एक तरफ सी एच थ्री ग्रुप दिया हुआ है, एक तरफ C H two C H three, methyl and ethyl group दिया हुआ है। तो सबसे पहले जो कॉमन नेम है इसमें हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर से लिखेंगे। पहले हम लिखेंगे इथाइल then methyl amine, ठीक है, इथाइल मिथाइल अमाइन। और जब हम बात करेंगे आईयूपैक नेम की तो याद रखना इसमें जो N है इसके साथ जो छोटा नंबर ऑफ कार्बन है, लेस नंबर ऑफ कार्बन है, उसे हम पहले लिखते हैं, हम लिखेंगे N methyl. तो ये हो जाएगा हमारा सब्स्टिट्यूएंट, ठीक है। और ये जो है C H two C H three, इसके साथ हम मेन लिखेंगे इथेन अमाइन। जिसका लेस नंबर ऑफ कार्बन है उसके लिख दोगे आप एन मिथाइल, उससे लिखोगे इथेन अमाइन। अगर आपके पास क्या है, सपोज टर्शरी है और तीनों ग्रुप सेम है तो कॉमन नेम हो जाएगा ट्राई मिथाइल अमाइन। तो दो ग्रुप को हम लिख लेंगे एज ए सब्स्टिट्यूएंट, लिखेंगे एन एन, क्योंकि दो ग्रुप हैं, कोई भी दो ग्रुप ले सकते हो, एन एन डाई मिथाइल और एक के साथ लगा देंगे मिथेन अमाइन।
अगर हमें बेंजीन दिया हुआ है, बेंजीन के साथ NH2 है तो इसे हम एनिलीन कहते हैं, और आईयूपैक नेम में हम एनिलीन, तो याद रखना बेंजीन वाले कंपाउंड में, एरोमेटिक कंपाउंड में हम कॉमन नेम आईयूपैक नेम के साथ भी लिख सकते हैं, उसकी जगह भी लिख सकते हैं, तो एनिलीन भी लिख सकते हैं और बेंजीन अमाइन। और अगर NH2 के साथ क्या है CH3 group attach है, इसे बोलते हैं हम टॉल्यूडीन। अगर ऑर्थो पोजीशन पे अटैच है which is one two position, इसे बोलेंगे ऑर्थो, मेटा पे होगा तो वन थ्री मेटा, ठीक है, और पैरा होगा तो वन फोर पोजीशन टॉल्यूडीन, तो ऑर्थो टॉल्यूडीन दिया हुआ है और हम इसे लिख सकते हैं टू मिथाइल एनिलीन। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रेपरेशन ऑफ अमाइन। सबसे पहले है reduction of nitro compound. Suppose आपके पास है C H three N O two, अगर आप इसके रिडक्शन कर रहे हो आप यूज कर सकते हो hydrogen in presence of platinum and ethanol, तो हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड हो जाएगा, result in formation of methane amine plus water. Similarly अगर आपके पास सपोज नाइट्रोबेंजीन है, अगर आप इसके रिडक्शन कर रहे हो आप यूज कर सकते हो S N plus H C L, F E plus H C L. Metal जब भी एच सी एल के साथ रिएक्ट करते हैं हाइड्रोजन रिलीज करेंगे, हाइड्रोजन इसकी रिडक्शन कर देंगे और बनाएंगे हमारे एनिलीन प्लस वाटर। इसमें हम प्रेफर करेंगे H F E plus H C L. ये जो हमारा रिएजेंट है ये ज़्यादा प्रेफर्ड होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि F E H C L साथ में मिलके बना देंगे F E C L two. जब ये रिएक्ट करेंगे F E C L two बना देंगे और F E C L two जब हाइड्रोलिसिस करेगा, हाइड्रोलिसिस में फिर से एच सी एल दे देगा। So as a result reaction में एच सी एल खुद बनता रहेगा और हमें एच सी एल की कम कंसंट्रेशन की जरूरत होगी। सेकेंड पार्ट की बात करेंगे, सेकेंड मेथड है by ammonolysis of alkyl halide. ठीक है, जो अमोनिया है वो एल्काइल हैलाइड को ब्रेक कर सकता है, तो इसे ही हम बोलते हैं अमोनोलिसिस। जो अमोनिया है इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है और एल्काइल हैलाइड में एल्काइल ग्रुप पे होता है डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, तो ये एज ए न्यूक्लियोफाइल काम करता है, इस पे अटैक करता है, एक्स का बॉन्ड क्या कर सकता है, ये ब्रेक कर सकता है, तो ये इसके साथ जुड़ जाएगा। सबसे पहले एक्स का बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और ये इसके साथ जुड़ने के बाद क्या करेगा, एक हाइड्रोजन रिलीज कर देगा, हमारा एच एक्स बनेगा और साथ में R N H two primary amine. Similarly जो प्राइमरी अमाइन है वो क्या कर सकती है, आर एक्स पे फिर अटैक करेगी क्योंकि ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। यहाँ पे एक्स और हाइड्रोजन सेपरेट हो जाएंगे, दोनों एच एक्स बना देंगे और हमारा बन जाएगा सेकेंडरी अमाइन। सिमिलरली ये इस पे आर एक्स पे फिर अटैक करेगा, टर्शरी अमाइन बन जाएगा और फिर ये आर एक्स पे अटैक करके हमारा फाइनल जो प्रोडक्ट बना देगा उसमें ये इसके साथ जुड़ जाएगा, result in formation of quaternary ammonium salt. Third है हमारा रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल। सपोज आपके पास है आर सी एन, अगर आपने इसके रिडक्शन किया हाइड्रोजन विद निकल, और आप यूज कर सकते हो sodium mercury called as sodium amalgam with C two H five O H ethanol. याद रखना मेटल को जब आप अल्कोहल के साथ रिएक्ट करते हो तभी हाइड्रोजन रिलीज होता है, तो रिडक्शन हो जाएगी इस कंपाउंड की, नाइट्राइल हमारा बना देगा amine which is R C H two N H two. Similarly अगर आपने अमाइड लिया हुआ है which is R C double bond O N H two, अगर आप इसके लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिडक्शन कर दोगे फिर हाइड्रोलिसिस करोगे तो आपको फिर से अमाइन मिल जाएगा।
फिफ्थ मेथड है हमारा गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस, और याद रखना इसमें सबसे प्योर फॉर्म ऑफ आपको प्राइमरी एलिफेटिक अमाइन मिलता है। सबसे पहले हमने थैलीमाइड लिया है, ये हमारा कंपाउंड है थैलीमाइड, के ओ एच के साथ रिएक्ट करोगे तो के क्या करता है, हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा और यहाँ पे क्या कर देगा, वाटर रिलीज कर देगा। हमारा बन जाएगा पोटेशियम थैलीमाइड। पोटेशियम थैलीमाइड हम रिएक्ट करेंगे एल्काइल हैलाइड के साथ। एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्ट करेंगे, याद रखना आर पे डेल्टा पॉजिटिव, हेलोजन पे डेल्टा नेगेटिव होता है, तो जो नाइट्रोजन है आर पे अटैक करेगा, आर इसके साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आर जुड़ गया नाइट्रोजन के साथ। अब क्या करते हैं, हम यूज करते हैं ट्वाइस एन ए ओ एच, ठीक है। ट्वाइस एन ए ओ एच क्या करता है, ये जो नाइट्रोजन है ये दो हाइड्रोजन के साथ जुड़ जाता है, result in formation of R N H two primary amine बन जाता है, और साथ में ये जो ओ एन ए है, ये जो ओ एन ए है ये जुड़ जाता है कार्बन के साथ, दो कार्बन के साथ O N A, O N A, हमें मिलता है प्राइमरी अमाइन। इसमें हमेशा हमें प्राइमरी एलिफेटिक अमाइन मिलता है, एरोमेटिक अमाइन इसलिए नहीं मिलता क्योंकि अगर हमने आपने अराइल हैलाइड यूज किया था तो अराइल हैलाइड क्या करता है, उसमें होता है plus R effect. Plus R effect होने की वजह से कार्बन और हैलोजन के बीच में पार्शियल डबल बॉन्ड आ जाता है और इस बॉन्ड को ब्रेक करना डिफिकल्ट होता है। So that's why Gabriel phthalimide synthesis हमेशा हमें प्राइमरी एलिफेटिक अमाइन देता है। सिक्स रिएक्शन है हमारी Hofmann bromide amide degradation reaction. याद रखना इसमें हम यूज करते हैं अमाइड बी are to, हम के ओ एच ले सकते हैं और एन ए ओ एच ले सकते हैं। तो याद रखना हमारा बन जाता है amine R N H two N A two C O three N A B R plus H two O. तो याद रखना इस रिएक्शन में अगर आप अमाइड लेते हो, जो अमाइन बनता है उसमें क्या होता है, एक कार्बन क्या हो जाता है, लेस हो जाता है। The amine form with one less carbon than that of amide. Next हम बात करेंगे Physical Properties of Amines में। सबसे पहले हम बात करेंगे सॉल्युबिलिटी की। जो लोअर एलिफेटिक Amines होते हैं वो सॉल्युबल होते हैं वाटर में। Why there are soluble in water? क्योंकि ये बना सकते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है, क्योंकि इनके पास नाइट्रोजन होता है, नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, हाइड्रोजन के साथ अटैच होता है, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये वाटर के साथ ईजिली बना लेते हैं। बट याद रखना जो सॉल्युबिलिटी है वो मॉलिक्यूलर मास से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन इंक्रीज होंगे हाइड्रोकार्बन पार्ट इंक्रीज होगा। याद रखना जो हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है वो वाटर रिपेलिंग होता है और हाइड्रोफोबिक होता है, तो सॉल्युबिलिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है। सो एज ए रिजल्ट क्या हो जाएगा, एरोमेटिक Amines का जो हाइड्रोकार्बन पार्ट है वो काफी ज्यादा बड़ा है, it is insoluble in water, but aromatic amine जो होते हैं वो ईथर, अल्कोहल और बेंजीन में सॉल्युबल होते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे बॉइलिंग पॉइंट की, इनका जो बॉइलिंग पॉइंट है कॉरस्पॉन्डिंग हाइड्रोकार्बन से ज्यादा होता है क्योंकि इनमें क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अगर हम बात करें प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी अमाइन की, तो प्राइमरी अमाइन में सबसे ज्यादा क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। एज ए रिजल्ट उनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, हायर होता है। तो वो क्या कर सकते हैं, खुद के साथ वो दो हाइड्रोजन, क्योंकि प्राइमरी अमाइन में दो हाइड्रोजन होते हैं, वो खुद के साथ दो हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं। सेकेंडरी अमाइन में क्या होता है, एक हाइड्रोजन होता है, वो खुद के साथ सिर्फ एक हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है, और टर्शरी अमाइन में कोई हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं प्रेजेंट होता है। एज ए रिजल्ट जो प्राइमरी होता है सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट होता है, then secondary, then tertiary. Next हम बात करेंगे Chemical Reaction of Amines की, ठीक है। Chemical Reaction में सबसे पहले आएगा बेसिसिटी ऑफ Amines. याद रखना Amines बेसिक इसलिए हैं क्योंकि उनके पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो They have lone pair of electrons, electron donor क्या होते हैं, बेसिक होते हैं, और प्रोटॉन एक्सेप्टर आर बेसिक। तो ये चीज याद रखना। सबसे पहले अगर हमारे पास अमाइन है, वाटर के साथ अगर आपने रिएक्ट किया तो वो क्या करेगा, एक प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लेगा, result in formation of R N H three plus O H negative. अगर हम इस इक्विलिब्रियम की रिएक्शन बनाए तो हम बनाते हैं प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट, ठीक है। अब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा और वाटर याद रखना it's a pure liquid, ये भी एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट को कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा बन जाएगा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर बेस, जिसे हम बोलते हैं केबी, ठीक है। बट जो केबी की वैल्यू है काफ़ी ज़्यादा क्या होती है, नेगेटिव में आती है, तो इसको स्मॉल करने के लिए साइंटिस्ट ने क्या किया, इसका नेगेटिव लॉग लगा दिया। So negative log of KB is called as P K B, ठीक है। तो याद रखना जो बेसिक स्ट्रेंथ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है केबी, जितना ज़्यादा केबी ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा कंपाउंड क्या होगा, बेसिक होगा। और यहाँ पे नेगेटिव लॉग लगाने की वजह से जितना कम पीकेबी का वैल्यू होगा उतना ज़्यादा बेसिक स्ट्रेंथ, तो basic strength is inversely proportional to the PKB value. Next हम बात करें comparison of basicity of alkane amine versus ammonia. Suppose आपके पास एल्केन अमाइन है, आपने लिया आर एन एच टू और आपने अमोनिया लिया है। हम देखना चाहते हैं इन दोनों में से कौन ज़्यादा बेसिक है, दोनों हाइड्रोजन एक्सेप्ट करेंगे, बेस हाइड्रोजन एक्सेप्ट करता है, एल्केन अमाइन बनाएगा हमारा एल्काइल अमोनियम आयन। सिमिलरली जो अमोनिया है वो बना देगा अमोनियम आयन। अब इन दोनों में से जो ज़्यादा स्टेबल होगा वो रिएक्शन क्या होगी, उतनी फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी, वो उतना ज़्यादा क्या हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा। अब अगर हम बात करें एल्काइल अमोनियम आयन में, यहाँ पे एल्काइल ग्रुप प्रेजेंट है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, पॉजिटिव चार्ज को कम कर देता है। एज ए रिजल्ट ये ज़्यादा स्टेबल होगा alkyl ammonium ion, reaction forward direction में जाएगी, मतलब एल्केन अमाइन क्या हो जाएगा, ज़्यादा बेसिक हो जाएगा, stronger base than the ammonia because of plus I effect. Next अगर हम बात करें order of basicity of primary secondary tertiary amine in gaseous phase. Suppose आपके पास टर्शरी सेकेंडरी प्राइमरी अमाइन है, सिर्फ गैसियस फेज की बात कर रहे हैं हम, तो याद रखना इसमें सेम चीज हो जाएगा। यहाँ पे तीन हाइड इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है टर्शरी में, सेकेंडरी में दो है, प्राइमरी में वन है। So because of plus I effect जो इनका एल्काइल अमोनियम आयन बनेगा हमारा इन केस ऑफ टर्शरी वो ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा। सो रिएक्शन और टर्शरी जो होगा ज़्यादा बेसिक होगा as compare to secondary, as compare to primary. Next हम बात करेंगे basicity of amines in aqueous phase. हमने अभी अभी पढ़ा था प्लस आई इफेक्ट की वजह से जो टर्शरी है वो ज़्यादा बेसिक होती है then secondary then primary. Next हम बात करेंगे हाइड्रेशन इफेक्ट और कॉल्ड एज सॉल्वेशन इफेक्ट। तो याद रखना सपोज जो हमारे पास क्या थी, Amines थी, उन्होंने हाइड्रोजन एक्सेप्ट किया तो हमारा बनता है एल्काइल अमोनियम आयन। तो प्राइमरी एक हाइड्रोजन एक्सेप्ट करेगा, सेकेंडरी एक हाइड्रोजन और, और टर्शरी भी एक हाइड्रोजन एक्सेप्ट करेगा। अब जैसे आपने इसको, क्योंकि हमारा हो रहा है एक्वस फेज में, एक्वस फेज में क्या होता है, वाटर होता है, वाटर के साथ ये हाइड्रोजन क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। प्राइमरी वाले में तीन हाइड्रोजन होते हैं तो तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सेकेंडरी में दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग और टर्शरी में एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग। जितने ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनता है उतना ज़्यादा ये एल्काइल अमोनियम आयन स्टेबल हो जाता है, रिएक्शन जाता है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, सो हाइड्रेशन इफेक्ट आता है क्योंकि ये स्टेबल हो रहे हैं तो उसकी वजह से जो प्राइमरी है वो ज़्यादा स्टेबल होता है क्योंकि इसमें तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, सेकेंडरी में दो हाइड्रोजन, टर्शरी में एक hydrogen bonding. So as a result क्या होता है, सॉल्वेशन इफेक्ट की वजह से प्राइमरी ज़्यादा बेसिक होता है then compare to secondary, then compare to tertiary. Third factor हम देखेंगे स्टेरिक फैक्टर। स्टेरिक फैक्टर मतलब कि जितने ज़्यादा आर ग्रुप प्रेजेंट है उतना ज़्यादा डिफिकल्ट होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग करना। जो एल्काइल ग्रुप है हाइड्रोजन बॉन्डिंग में इंटरफेयर करता है, तो प्राइमरी ज़्यादा, क्योंकि प्राइमरी में सिर्फ एक एल्काइल ग्रुप है, वो ज़्यादा बेसिक हो जाता है because of steric effect then secondary then tertiary. और साथ में जैसे जैसे आप एल्काइल ग्रुप का साइज बढ़ाओगे उतना ज़्यादा क्या होगा, आर ग्रुप जैसे जैसे आप बड़ा करोगे उतना ज़्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस आ जाती है और हाइड्रोजन बॉन्डिंग में प्रॉब्लम आती है। इन तीनों इफेक्ट से अब हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बेसिसिटी की बात करेंगे ऑफ इथाइल Amines की, ठीक है। अगर हम देखें प्लस आई इफेक्ट और सॉल्वेशन इफेक्ट की वजह से जो सेकेंडरी अमाइन है वो दोनों में उसके पास दोनों इफेक्ट प्रेजेंट है। सो सेकेंडरी अमाइन जो होगा हमारा C two H five twice N H, ये सबसे ज़्यादा क्या हो जाएगा, बेसिक होगा। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो इथाइल ग्रुप है वो एक बल्कि ग्रुप है, बल्कि मतलब बड़ा ग्रुप है, तो बल्कि ग्रुप होने की वजह से स्टेरिक हिंड्रेंस सबसे ज़्यादा इथाइल में ज़्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस होती है, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग में क्या हो जाती है, प्रॉब्लम हो जाती है। सो एज ए रिजल्ट क्या होता है, जो प्लस आई इफेक्ट है वो स्ट्रॉन्गर हो जाता है हाइड्रेशन इफेक्ट की वजह से। प्लस आई इफेक्ट में टर्शरी स्ट्रॉन्गर है, हाइड्रेशन इफेक्ट में प्राइमरी स्ट्रॉन्गर है। सो एज ए रिजल्ट क्या होता है, टर्शरी ज़्यादा बेसिक होता है एज कंपेयर टू प्राइमरी। और अगर हम बात करें मिथाइल अमाइन में, मिथाइल अमाइन में भी सेकेंडरी सबसे ज़्यादा बेसिक होगा which is C H three twice N H. और अगर हम बात करें प्राइमरी और टर्शरी की, मिथाइल अमाइन में स्टेरिक हिंड्रेंस सबसे कम होता है, तो इनका जो हाइड्रोजन और हाइड्रेशन इफेक्ट है वो सबसे ज़्यादा क्या होता है, स्ट्रॉन्गर होता है, इनकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। सो इनकी hydrogen bonding plus I effect से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। सो एज ए रिजल्ट प्राइमरी ज़्यादा बेसिक हो जाता है as compare to tertiary. Next हम बात करेंगे अराइल अमाइन वर्सेस अमोनिया की बेसिसिटी, दोनों में ज़्यादा कौन बेसिक है। अराइल अमाइन में हमें एनालिन लिया हुआ है, यहाँ पे लिया अमोनिया। याद रखना जो अमोनिया है वो ज़्यादा बेसिक होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसके पास लोन पेयर होते हैं और वो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अमोनिया में ईजिली अवेलेबल होते हैं। अगर हम बात करें अराइल अमाइन, यहाँ पे हमने लिया हुआ है एनालिन, इसमें क्या होती है, रेजोनेंस होती है। रेजोनेंस में क्या होता है, ये जो नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स है ये बेंजीन रिंग के अंदर मूव कर जाते हैं, एज ए रिजल्ट नाइट्रोजन पे आता है पॉजिटिव चार्ज, तो इसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो लेस अवेलेबल होते हैं। लेस अवेलेबल होने की वजह से, क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल नहीं है, तो एज ए रिजल्ट क्या होता है, अमोनिया जो है वो ज़्यादा बेसिक हो जाता है एनिलीन से। नेक्स्ट हम बात करेंगे effect of the substituents. Substituents का क्या इफेक्ट होगा? सबसे पहले अगर हमारे पास है electron donating group, electron donating group benzene ring suppose aniline के साथ अटैच है, C H three C two H five और O C H three group attach है, ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। So they are electron donating group. Electron density nitrogen पे क्या कर देंगे, इंक्रीज कर देंगे, बेसिसिटी इंक्रीज हो जाएगी, तो इनकी बेसिसिटी एनिलीन से ज्यादा होगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें electron withdrawing group, electron withdrawing जैसे हमारे पास है N O two C N group, ये इलेक्ट्रॉन लेंगे नाइट्रोजन का अपनी तरफ, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज कर देंगे, बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज कर देंगे। So as a result aniline से कंपैरिजन से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप वाला जो कंपाउंड होगा वो क्या होगा, लेस बेसिक होगा। नेक्स्ट हम बात करें Chemical Reaction. इसमें सबसे पहली रिएक्शन है हमारी एल्काइलेशन ऑफ Amines. एल्काइलेशन में सपोज आपके पास प्राइमरी अमाइन है, आपने एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्ट किया हुआ है, नाइट्रोजन पे lone pair of electron alkyl group पे अटैक करेंगे क्योंकि इस पे डेल्टा पॉजिटिव होगा, हैलोजन में डेल्टा नेगेटिव, इस पे अटैक करेंगे, हैलोजन और एक हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा, तो एच एक्स रिमूव हो जाएगा, हमारा बन जाएगा secondary amine. Similarly secondary amine एक और आर डबल डैश एक्स पे अटैक करेगा, नाइट्रोजन इस पे अटैक करेगा, एक्स और हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा और हमारा बन जाएगा टर्शरी अमाइन। नेक्स्ट हम बात करेंगे असाइलेशन ऑफ Amines में। असाइलेशन में हमारा जो ग्रुप ऐड होता है वो होता है R C double bond R group. तो ये जब ग्रुप ऐड होता है इसे हम बोलते हैं एसाइलेशन। और एसाइलेशन हमारा देता है प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन, जिसमें क्या होना चाहिए, नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। और इसके लिए हम यूज कर सकते हैं एसिड क्लोराइड, एनहाइड्राइड और एस्टर। ये तीनों में क्या होता है, असाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है, ठीक है। सपोज आपने इथेन अमाइन लिया हुआ है in presence of C H three C O C L which is acid chloride. अब क्या होगा, ये क्लोरीन और ये जो हाइड्रोजन है ये क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, तो एच सी एल रिमूव हो जाएगा, तो ये जो असाइल ग्रुप है इस एन एच के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। हम याद रखना हम कैटलिस्ट लेते हैं pyridine which is a base. अब ये जो सी जो सी ओ सी एच थ्री है ये इस एन एच के साथ जुड़ जाएगा, रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ ये हमारा कंपाउंड बन जाएगा। इस कंपाउंड को बोलते हैं हम एन इथाइल, ये इथाइल ग्रुप है इस नाइट्रोजन के साथ, और इसे बोलते हैं C double bond O N H को बोलते हैं अमाइड, तो ये ethane amide plus H C L. अब जो एच सी एल बना है, हमने पायरिडीन इसलिए यूज किया था क्योंकि पायरिडीन क्या है, एक बेस है, वो एच सी एल के साथ रिएक्ट करके एच सी एल का कंसंट्रेशन डिक्रीज कर देगा। और ली चैटलियर प्रिंसिपल से हमें पता है कि अगर प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन डिक्रीज होगा रिएक्शन जाएगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में और concentration N ethyl ethane amide का इंक्रीज होगा। नेक्स्ट रिएक्शन है हमारी कार्बल अमाइन रिएक्शन। ये रिएक्शन हमारा प्राइमरी एलिफेटिक और एरोमेटिक Amines देते हैं, ठीक है। सपोज आपने प्राइमरी अमाइन लिया है, क्लोरोफॉर्म और के एच के साथ आपने रिएक्ट कर दिया, आप उसको हीट करते हो तो आपका बन जाता है alkyl isocyanide which is R N C, और इसकी स्मेल होती है फाउल स्मेल। फाउल स्मेल होने की वजह से आप डिटेक्ट कर सकते हो प्रेजेंस ऑफ this compound, और अगर ये रिएक्शन हो रहा है तो मतलब आपका जो इनिशियल रिएक्टेंट था वो हो सकता है प्राइमरी एलिफेटिक और एरोमेटिक अमाइन। नेक्स्ट हम बात करेंगे reaction with nitrous acid which is H N O two. आपने सपोज लिया प्राइमरी एलिफेटिक अमाइन लिया which is R N H two, H N O two के साथ रिएक्ट किया। याद रखना एच एन ओ टू कैसे बनता है रिएक्शन में, एन एन ओ टू और एच सी एल से रिएक्शन से एच एन ओ टू बनता है। अब H N O two R N H two के साथ रिएक्ट करेगा और हमारा बनेगा alkyl diazonium salt. Alkyl diazonium salt water के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोलिसिस करेगा, ये स्टेबल नहीं होता है, बनाएगा अल्कोहल, नाइट्रोजन और एच सी एल। और अगर नाइट्रोजन रिलीज हो रहा है तो हम बता सकते हैं presence of primary aliphatic amine.
सिमिलरली अगर आपने लिया प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन एनालिन, आप एच एन ओ टू के साथ रिएक्ट कर सकते हो। आप टेम्परेचर लोगे 273 टू 278 केल्विन, NaNO2 HCl। Reaction के बाद हमारा बन जाएगा बन जाएगा बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट जो स्टेबल होता है plus NaCl plus H2O। तो इन दोनों रिएक्शन से आप डिस्टिंग्विश कर सकते हो primary aliphatic amine and primary aromatic amines में। नेक्स्ट हमारी रिएक्शन है reaction with aryl sulfonyl chloride. इसे हम हिंसबर्ग रिएजेंट भी कहते हैं। ये प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी अमाइन को डिफरेंशिएट करता है। सबसे पहले आपने लिया Hinsberg reagent aryl sulfonyl chloride. अब हम इसे रिएक्ट करते हैं प्राइमरी अमाइन के साथ। याद रखना ये HCl क्या हो जाता है, इसके साथ HCl remove हो जाता है, नाइट्रोजन इस S के साथ रिएक्ट हो जाता है, result in formation of N ethyl benzene sulphone amide, ये हमारा बन गया। अब इंपॉर्टेंट क्या चीज है, इसमें क्या होता है, एसिडिक हाइड्रोजन होता है। एसिडिक हाइड्रोजन होने की वजह से ये जो कंपाउंड है ये अल्कली में सॉल्युबल होता है, तो it is soluble in NaOH। Next reaction में हमने लिया सेकेंडरी अमाइन। सेकेंडरी अमाइन में भी क्या होगा, हाइड्रोजन Cl के साथ रिएक्ट करेगा, HCl बनेगा, नाइट्रोजन जो है सल्फर के साथ अटैच हो जाएगा, result in formation of N N diethyl benzene sulphone amide. अब याद रखना इस कंपाउंड में कोई एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है तो ये अल्कली में सॉल्युबल नहीं होगा। तो पहले वाला सॉल्युबल होगा, दूसरे वाला सॉल्युबल नहीं होगा। और थर्ड वाली रिएक्शन में अगर आप देखोगे, अगर आपने टर्शरी अमाइन लिया तो नाइट्रोजन के साथ कोई हाइड्रोजन नहीं है, तो वो बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड के साथ रिएक्शन भी शो नहीं करेगा, so there will not be any reaction. तो आप हिंसबर्ग रिएजेंट से प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी अमाइन को डिफरेंशिएट कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले ब्रोमिनेशन की। सपोज आपके पास एनिलीन है और आप इसे रिएक्ट करते हो ब्रोमीन वाटर के साथ। जो एनिलीन है याद रखना it is highly activating. Highly activating का मतलब क्या है, जो नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स है वो बेंजीन रिंग के अंदर जाते हैं। ऑर्थो पैरा पोजीशन में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इतनी ज्यादा हाई होती है कि ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करने से ऑर्थो पैरा पोजीशन पे ब्रोमीन अटैच हो जाएगा, आपको मिलेगा two four six tribromo aniline. अगर आप चाहते हो कि ब्रोमीन सिर्फ पैरा पोजीशन पे अटैच हो तो सबसे पहले आप क्या करते हो इसकी, सपोज आप चाहते हो एनिलीन के ब्रोमीन सिर्फ पैरा पोजीशन पे अटैच हो, आप करते हो इसकी एसाइलेशन। आपने एसिटिक एनहाइड्राइड लिया और इसको रिएक्ट किया पायरिडीन के साथ, आपका ये कंपाउंड बन जाएगा एन फिनाइल इथेन अमाइड और कॉल्ड एज एसिड एनालिड। अब याद रखना इसका इंपॉर्टेंस क्या है कि एसिड एनालिड जो बनता है इसमें क्या होता है, जो नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन है वो सी डबल बॉन्ड ओ के इलेक्ट्रॉन्स के साथ क्या कर देते हैं, रेजोनेंस। तो नाइट्रोजन के electron C double bond O के साथ रेजोनेंस करते हैं। एज ए रिजल्ट क्या हो जाता है, जो इलेक्ट्रॉन अवेलेबिलिटी थी नाइट्रोजन की वो कम हो गई, so activation of NH2 क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। एक्टिवेशन रिड्यूस होने की वजह से जब आप ब्रोमीन को in presence of C H three C O H react करते हो तो ब्रोमीन अटैच हो जाता है easily at the para position. Para पे मेजर प्रोडक्ट बनता है। उसके बाद आप हाइड्रोलिसिस कर सकते हो एसिड और बेस में, आपको वापस मिल जाएगा फोर ब्रोमो एनिलीन। तो एन इसकी जगह ये जो ग्रुप था इसको रिप्लेस कर लेगा एन एच टू और आपको मिल जाएगा फोर ब्रोमो एनिलीन।
नेक्स्ट हम बात करेंगे नाइट्रेशन ऑफ एनिलीन। एनिलीन की जब हम नाइट्रेशन करते हैं in presence of nitrating mixture which is H N O three H two S O four, हम लेते हैं टेम्परेचर 288 केल्विन। तब क्या होता है, जो एन ओ टू है वो अटैच हो जाता है पैरा पोजीशन पे, ये कंपाउंड हमारा बनता है 51%, ये मेटा पोजीशन पे भी अटैच हो जाता है हमारा 47% बनता है, और ऑर्थो पोजीशन पे भी अटैच हो जाता है। अब इसमें इंटरेस्टिंग बात क्या है, जो NO2 group है वो सिर्फ ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे ही अटैच होना चाहिए था, क्योंकि जो एनिलीन है वो है हमारा ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, बट हमें मेटा डायरेक्टिंग भी कंपाउंड मिल रहा है, हमें मेटा नाइट्रो एनिलीन मिल रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एसिडिक मीडियम में, क्योंकि एसिडिक मीडियम है, एनिलीन क्या है, एक बेस है, ये H plus accept कर सकता है। H plus accept करने से प्रोटोनेशन से क्या बना लेता है, anilinium ion, N H three plus. Anilinium ion है हमारा मेटा डायरेक्टिंग। मेटा डायरेक्टिंग मतलब कि वो NO2 group को मेटा पोजीशन पे अटैच कर लेगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम चाहते हैं कि नाइट्रो ग्रुप पैरा पोजीशन पे अटैच हो, हम सेम रिएक्शन करते हैं जो हमने ब्रोमिनेशन में किया था, हम इसकी क्या करते हैं, असाइलेशन करते हैं in presence of acetic anhydride pyridine के साथ रिएक्ट करते हैं, हमारा बन जाता है एसिड एनालीड। याद रखना ये जो N H C O C H three है इसमें रेजोनेंस होता है, नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स कम हो जाते हैं, तो इसके बाद जब आप नाइट्रेशन करते हो NO2 attach हो जाता है पैरा पोजीशन पे, उसके बाद आप हाइड्रोलिसिस करते हो एसिडिक और बेसिक मीडियम में, तो आपका बन जाता है पैरा नाइट्रो एनिलीन। लास्ट हमारी रिएक्शन है सल्फोनेशन। अगर आपने एनिलीन को H two S O four के साथ रिएक्ट किया तो याद रखना ये हमारा बेस है, ये एसिड है, दोनों सबसे पहले आपस में रिएक्ट कर लेंगे, result in formation of anilinium hydrogen sulphate, ठीक है, एनिलीनियम हाइड्रोजन सल्फेट बन गया। अब क्या होता है, इसमें रीअरेंजमेंट होता है, रीअरेंजमेंट होने से यहाँ पे NH2, यहाँ पे SO3H group attach हो जाता है, इसे बोलते हैं सल्फोनेलिक एसिड, ठीक है। अब अगर आप देखोगे सल्फोनेलिक एसिड में एक तरफ बेसिक ग्रुप है, एक तरफ एसिडिक ग्रुप है, बेसिक ग्रुप हाइड्रोजन एक्सेप्ट कर सकता है, एसिडिक ग्रुप हाइड्रोजन डोनेट कर सकता है, तो आपकी जो ये आयन बन जाएगी, इस आयन को बोलते हैं हम ज्विटर आयन। नेक्स्ट अगर हम बात करें, जो एनिलीन है वो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करता। ऐसा क्यों नहीं करता? क्योंकि इसमें क्या होता है, आप यूज करते हो कैटलिस्ट A L C L three, ये लुइस है एसिड, ये लुइस एसिड है। लुइस एसिड होने की वजह से ये एनिलीन के जो एन एच नाइट्रोजन है उसके साथ कंबाइन हो जाएगा, कंबाइन होने की वजह से पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा नाइट्रोजन में और वो बन जाएगा strong deactivating group. As a result Friedel Craft reaction aniline show नहीं करता। नेक्स्ट हम बात करेंगे डाइजोनियम सॉल्ट की। डाइजोनियम सॉल्ट क्या होता है? It is a group of organic compound have a general formula. इनका जनरल फॉर्मूला होता है A R N two plus X negative, और जो ए आर होता है वो क्या होता है, एराइल ग्रुप होता है, और एक्स नेगेटिव हो सकता है C N negative, B R negative, H S O four negative and N O three negative. Nomenclature की बात करेंगे, इसमें क्या होता है, एन टू प्लस होता है। एन टू प्लस जो होता है उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन पे क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, ट्रिपल बॉन्ड के साथ दूसरा नाइट्रोजन अटैच होता है, तो दो नाइट्रोजन जो अटैच होते हैं पॉजिटिव चार्ज के साथ उसे बोलते हैं हम डाई एजो ग्रुप। तो कंपाउंड का नाम हो जाता है C six H five N two plus C N negative benzene diazonium chloride.
सिमिलरली अगर Cl negative की जगह हमने HSO4 negative लिया होता तो ये बन जाता बेंजीन डायजोनियम हाइड्रोजन सल्फेट, तो ये हाइड्रोजन सल्फेट होता। नेक्स्ट हम बात करेंगे Stability की। याद रखना ये जो सॉल्ट होते हैं ये स्टेबल होते हैं but they are stable for short period और आपको रखना पड़ता है low temperature zero to five degree Celsius. अब याद रखना स्टेबल क्यों होते हैं, क्योंकि ये रेजोनेंस शो कर सकते हैं। अब क्या होता है, नाइट्रोजन में पॉजिटिव चार्ज ट्रिपल बॉन्ड के साथ दूसरा नाइट्रोजन अटैच है, तो पॉजिटिव चार्ज वाला नाइट्रोजन अपने तरफ इलेक्ट्रॉन लेता है from the benzene ring, double bond आ जाता है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाता है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज और बेंजीन रिंग पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, तो इसे बोलते हैं minus R effect. As a result क्या होता है, जो प्लस चार्ज है वो बेंजीन रिंग के अंदर मूव करता है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा, यहाँ आएगा। एज ए रिजल्ट रेजोनेंस की वजह से डायजोनियम सॉल्ट थोड़े स्टेबल होते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे preparation of benzene diazonium chloride की। सबसे पहले हम एनिलीन लेते हैं, NaNO2HCl के साथ रिएक्ट करते हैं और टेम्परेचर रखते हैं हम low temperature which is 273 to 278 kelvin. हमारा बन जाता है बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, ठीक है, साथ में NaCl plus H2O। ये जो कंपाउंड बनता है it is generally not stored, ये इसको स्टोर नहीं करते, it is immediately use after is preparation. जैसे हम इसे प्रिपेयर करते हैं तभी हम इसे यूज कर लेते हैं। अगर हम बात करें Physical Properties की, सबसे पहले हम Physical Properties की बात करेंगे बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड की। ये कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, it is soluble in water और स्टेबल होता है कोल्ड में, तभी हम कोल्ड कंडीशन में इसे बनाते हैं। But it react when it water is warm, जैसे आप वाटर को वार्म करते हो तो वाटर के साथ ये रिएक्ट कर जाता है and it decompose easily in dry state, dry state में डिकम्पोज हो जाता है। अगर आपने क्लोरीन के जगह यूज किया होता बेंजीन डायजोनियम फ्लोरोबोरेट, फ्लोरोबोरेट लिया होता तो याद रखना वो कंपाउंड होता है water insoluble, it is stable at room temperature. Next हम बात करेंगे Chemical Reaction की। इसमें हम बात करेंगे reaction involving displacement of nitrogen. Diazo group is a very good leaving group. जो डाईएजो ग्रुप है वो इजीली क्या हो सकता है, ब्रेक हो सकता है। एज ए रिजल्ट हम इसे इजीली सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं by some other group like Cl negative, Br negative, I negative, Cn negative और OH नेगेटिव, और साथ में नाइट्रोजन गैस is release. सबसे पहले हमारी Sandmeyer reaction, benzene diazonium chloride है, इससे हम रिएक्ट करते हैं सबसे पहले C U two C L two H C L के साथ, हमारा बनता है क्लोरोबेंजीन, नाइट्रोजन गैस रिलीज हो जाती है। Similarly C U two B R two H B R के साथ bromobenzene, nitrogen gas is release. C U C N K C N C N attach हो जाएगा, हमारा बनेगा benzonitrile, nitrogen gas is release. Similarly Gattermann reaction भी कर सकते हैं, बेंजीन, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को हमने कॉपर HCl के साथ रिएक्ट किया, क्लोरोबेंजीन बनेगा, nitrogen gas C U C L will be released. Similarly हमने सी यू एच बी आर के साथ रिएक्ट किया तो हमारा ब्रोमोबेंजीन बनेगा, nitrogen and C U C L is form. Next हम बात करेंगे बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को जब आप के आई के साथ रिएक्ट करते हो तो आपका बनता है iodobenzene, K C L plus nitrogen gas is release. Similarly benzene diazonium chloride को अगर आप रिएक्ट करते हो एच बी एफ फोर जो होता है हमारा फ्लोरोबोरिक एसिड, तब हमारा बन जाता है diazonium fluoroborate which is N two plus B F four negative. और जब हम इसे हीट करते हैं तो हमारा बन जाता है fluorobenzene B F three plus nitrogen is release. Next हम बात करेंगे replacement by hydrogen. Benzene diazonium chloride को हम क्या कर सकते हैं, माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट के साथ रिएक्ट कर सकते हैं, like hypophosphorous acid which is H three P O two H two O. तो इसमें क्या होगा, हाइड्रोजन जुड़ जाएगा हमारा बेंजीन, और ये जो हाइपोफॉस्फोरस एसिड है इसकी खुद की क्या हो जाएगी, ऑक्सीडेशन, ये बना देगा हमारा phosphorus acid, nitrogen plus hydrogen gas is release. Similarly benzene diazonium chloride की हम क्या कर सकते हैं, रिडक्शन कर सकते हैं बाय इथेनॉल। इथेनॉल में हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ जाएगा, हमारा बन जाएगा बेंजीन, और इथेनॉल खुद क्या कर देगा, ऑक्सीडेशन करेगा, बना देगा इथेनॉल, और nitrogen and HCl is released. Next है हमारा फिफ्थ जो रिएक्शन है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को वाटर के साथ जब आप वार्म करते हो तो हमारा बन जाता है phenol, nitrogen and HCl is release. Similarly benzene diazonium chloride को आप रिएक्ट करते हो फ्लोरोबोरिक एसिड, HCl release होता है, हमारा बन जाता है diazonium fluoroborate which is N two plus B F four negative. और जब हम इसे हीट करते हैं N A N O two in presence of catalyst copper, जब आप इसे हीट करोगे तो आपका बनता है nitrobenzene N two plus N A B F four is formed. Next हम बात करेंगे reaction involving retention of diazo group और कपलिंग रिएक्शन। इसमें हम बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट और फिनॉल लेते हैं in presence of base. Phenol का जो पैरा पोजीशन का जो हाइड्रोजन है वो इसके साथ रिएक्ट करेगा और ये जो दोनों हमारे कंपाउंड्स हैं वो आपस में जुड़ जाएंगे, और जुड़ेंगे कैसे, नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन से, ठीक है। तो ये दोनों ग्रुप हमारे जो कंपाउंड है वो जुड़ गए, हमारा बनता है पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन। और इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, इसमें क्या होता है, जो दो aromatic ring nitrogen double bond nitrogen से जुड़ते हैं तो ये कलर्ड कॉम्प्लेक्स देते हैं और इसे हम डाई की तरह यूज करते हैं। तो ये जो हमारा पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन बना, ये ऑरेंज कलर का डाई है। सिमिलरली बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट को आप एनिलीन के साथ रिएक्ट कर सकते हो इन प्रेजेंस ऑफ एसिड। तो अगेन ये दोनों जो कंपाउंड है वो जुड़ जाते हैं, किससे जुड़ेंगे, नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन से। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हमारा बनेगा पैरा अमीनो एजोबेंजीन बनेगा। और याद रखना ये हमारा यूज होता है as a yellow dye. Next हमारा टॉपिक है importance of diazonium salt in synthesis of aromatic compound. Diazonium salt से हम बाकी कंपाउंड्स सिंथेसाइज कर सकते हैं। सबसे पहले they act as a good intermediate for introduction of, आप इसलिए मैं इजीली क्या कर सकते हो, इसमें इंट्रोड्यूस कर सकते हो group like F C L O H C N N N O two. अगर हम बात करें aryl fluoride and iodide can not be prepared by direct halogenation. अगर आप डायरेक्ट हेलोजिनेशन करते हो, सपोज बेंजीन में आप डायरेक्ट फ्लोरीन ऐड करना चाहते हो तो काफ़ी ज़्यादा वॉयलेंट रिएक्शन होता है, और आयोडीन ऐड करना चाहते हो काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन क्या होता है, स्लो होता है। तो हम क्या कर सकते हैं, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट से ईजिली दोनों को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप cyano group can not be introduce by the nucleophilic substitution, Nucleophilic substitution of chlorine by chlorobenzene. Chlorobenzene याद रखना पार्शियल डबल बॉन्ड की वजह से ईजिली न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं कर सकता, तो साइनो ग्रुप भी आप इजीली अटैच नहीं कर सकते, बट बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट से आप इजीली साइनो ग्रुप भी अटैच कर सकते हो। लास्ट में रिप्लेसमेंट ऑफ डाइएजो ग्रुप, इसमें हम क्या कर सकते हैं, डाइएजो ग्रुप जो है एन टू प्लस वाला जो ग्रुप है इजीली रिप्लेस करके बाकी ग्रुप हम उसमें इंट्रोड्यूस कर सकते हैं और हम बना सकते हैं सब्स्टिट्यूटेड एरोमेटिक कंपाउंड्स।